हेलो दोस्तो क्या आपको पता है अगर कोई मच्छर HIV पॉजिटिव होने वाले व्यक्ति को काट कर किसी दूसरे नौर्मल इंसान को काटता है तो HIV नौर्मल इंसान में ट्रांस्मिट नहीं होता क्योंकि मच्छर जब काटता है तो वे अपने सरीर के इस्टोर किया हुआ खून मनुशियों में ट्रांस्मिट नहीं करते हैं वे केवल लार को ही मनुशियों में इंजेक्ट करते हैं और मच्छर खुद HIV पॉजिटिव से संक्रमित नहीं होते क्योंकि HIV का वाइरस मच्छरों के पेट में जिन्दा नहीं रह पाता यह वाइरस मच्छरों के पेट में खून के साथ ही पच जाता है मच्छरों के सरीर में टी सेल्स नहीं होते इसलिए वाइरस को बढ़ने के चांस नहीं मिल पाते और आपको ये मचलों का फैक जानकर कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी मेजन वीडियो के लिए लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूलें